हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं JPathshala। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे उत्पादन संभावना तथा उत्पादन संभावना वक्र के बारे में। एग्जाम के लिए बहुत ही आवश्यक क्वेश्चन इससे पूछी जाती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा एग्जाम में बैठने से पहले। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी और यहाँ पे मैं भी आप लोगों का मदद कर रहा हूँ, तो आप भी मेरा थोड़ा मदद कीजिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अंत तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर हो सके तो अपने क्लासमेट के साथ भी इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बात करते हैं उत्पादन संभावनाएं तथा उत्पादन संभावना वक्र के बारे में। सबसे पहले हम लोग तो समझ लेंगे कि उत्पादन की संभावनाएं क्या होती है। पिछले जो मैंने वीडियो बनाया था तो उस समय मैं बता चुका हूं कि किसी भी अर्थव्यवस्था के समक्ष जो संसाधन होती है वो सीमित होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि सीमित संसाधनों से जब कोई अर्थव्यवस्था दो वस्तुओं का उत्पादन करता है, एक्स वस्तु और वाई वस्तु, ध्यान रखिएगा सीमित संसाधनों से एक से ज़्यादा दो, तीन, चार, पाँच कई सारे संसाधनों का उत्पादन किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन अध्ययन को सरल बनाने के लिए हम लोग दो ही वस्तु का बात करेंगे, ठीक है। तो कोई भी अर्थव्यवस्था जब सीमित संसाधनों से दो वस्तुओं का उत्पादन कर रही हो तो उत्पादन के बहुत से संभावनाएं उत्पन्न होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ही देख लीजिए, मैंने ये जो टेबल यहाँ पे बनाया है, यहाँ पे मैंने संसाधन लिया और संसाधन में मैंने सीमित मात्रा रखी है, दस संसाधन है, ठीक है। दो वस्तु हमारे पास है, एक्स वस्तु और वाई वस्तु है, ठीक है। और ये है हमारी विभिन्न संभावनाएं, A B C D E F, ये सब विभिन्न संभावनाएं हैं। अब देखिए क्या है कि जब हम लोग संसाधन का पूर्णतः प्रयोग एक्स वस्तु के उत्पादन में करेंगे तो क्या होगा कि एक्स वस्तु का उत्पादन अधिकतम होगा जबकि वाई वस्तु का उत्पादन शून्य होगा। कारण, तो कारण यह है कि हम लोग जितने भी हमारे पास संसाधन हैं उन सभी संसाधनों का प्रयोग हम लोग एक्स के उत्पादन में कर रहे हैं। अब हमें वाई वस्तु की इकाइयों का भी उत्पादन करना है, तो अगर हम यहाँ पे कुछ मात्रा बढ़ाते हैं, दो मात्रा अगर हम यहाँ पे बढ़ाते हैं, वाई वस्तु के दो इकाई का उत्पादन करते हैं, तो संसाधन हमारे पास सीमित है, हम अलग से संसाधन नहीं लगा सकते हैं। तो उत्पादन करने के लिए क्या करना होगा, एक्स वस्तु में जो संसाधन थे उन संसाधनों में से कुछ संसाधन हम वाई वस्तु के उत्पादन में लगा देंगे। इससे क्या होगा, वाई वस्तु का कुछ इकाई या इकाइयों का उत्पादन हो जाएगा, लेकिन एक्स वस्तु के उत्पादन में कमी आएगी। कारण, तो यहाँ पे मैंने कुछ संसाधनों की कमी कर दी है और इन्हीं संसाधनों को मैंने स्थानांतरित कर दिया है वाई वस्तु में। ठीक जैसे जैसे हम वाई वस्तु की इकाइयों में वृद्धि करेंगे वैसे वैसे आप देख सकते हैं एक्स वस्तु के उत्पादन में कमी आते जाएगी।
एक समय ऐसा आएगा, अगर मान लीजिए मुझे एक्स वस्तु का अधिकतम इकाइयों का अगर उत्पादन करना है तो फिर क्या होगा, एक्स वस्तु का उत्पादन मेरा शून्य हो जाएगा, क्योंकि ऐसा कंडीशन में मुझे सभी संसाधनों का, यानी जितने भी मेरे पास संसाधन है, सबका प्रयोग वाई वस्तु के उत्पादन के लिए करना पड़ेगा। ठीक है, तो आप देख लीजिए इधर विभिन्न संभावनाएं हैं। ठीक है, पहला संभावना तो ये है कि एक्स वस्तु का 10 इकाई और वाई वस्तु का 0 इकाई। दूसरा संभावना एक्स वस्तु का 8 इकाई, तो यहाँ पर वाई वस्तु का 2 इकाई। तीसरा संभावना है, ठीक है, 6 4, चौथा है 4 6, ठीक है, 2 8 और 0 10। और भी संभावनाएं हो सकती है। ठीक है, मैंने बस एग्जाम्पल के लिए आप लोगों को यह बताया है। आप संख्या कोई भी ले सकते हैं, बस इतना आपको ध्यान देना है कि आपको संसाधन को सीमित रखनी है और जैसे जैसे आप एक वस्तु की इकाई को बढ़ाएंगे वैसे वैसे दूसरी वस्तु की इकाई में आपको कमी करनी होगी। ठीक है, चलिए ये तो हो गया उत्पादन संभावनाएं। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कि उत्पादन संभावना वक्र क्या होता है। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, जब उत्पादन के विभिन्न संभावनाओं को किसी वक्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है तो उसे ही हम लोग उत्पादन संभावना वक्र कहते हैं। ध्यान रखिएगा, इसे पीपीसी यानी प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व भी कहा जाता है। तो देखिए उत्पादन संभावना वक्र क्या है, जान लीजिए इस चीज को। उत्पादन संभावना वक्र दो वस्तुओं के उत्पादन के उन संभावनाओं को व्यक्त करता है जिसका उत्पादन निश्चित संसाधनों के कुशलतम प्रयोग से किया जा सकता है। कहने का अर्थ आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों। ठीक है, यानी निश्चित संसाधन से जब दो वस्तुओं का उत्पादन किया जा रहा हो तो वस्तुओं के उत्पादन मात्राएं में मात्राओं में विभिन्न संभावनाएं देखने को मिलती है और उन्हीं संभावनाओं को जब किसी वक्र के द्वारा दिखाया जाता है तो उसे उत्पादन संभावना वक्र कहते हैं। चलिए इसके चित्र के द्वारा प्रस्तुतिकरण को देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे मैंने उत्पादन संभावना वक्र का चित्र यहाँ पर ड्रॉ किया है, आप देख लीजिए। मैं इसे एक बार आप लोगों को समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने दो लाइन ली है, जीरो से एक्स, ठीक है, जो एक्स वस्तु को दिखाया गया है, और जीरो से वाई, जो कि वाई वस्तु के उत्पादन मात्रा को दिखाया गया है। यहाँ पे मैंने जो रेड कलर से लाइन जो ड्रॉ की है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ए से लेकर के एफ तक, यानी ए एफ जो रेखा है ये हमारा पीपीसी है, ठीक है, यानी प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व। और यहाँ पे जो A B C D E ये सब जो यहाँ पे हम लोगों ने, मैंने यहाँ पे जो दिखाया है ये आपका संभावना है सभी, ठीक है। आप देख सकते हैं कि जब वाई वस्तु की अधिकतम उत्पादन हो रही थी, यानी 10 के पास, ठीक है। तब यहाँ पर आप x का उत्पादन देख रहे हैं जीरो है। अब यहाँ पे क्या किया गया है, जैसे मैं x के उत्पादन को बढ़ाता हूँ y का उत्पादन देखिए कम हो गया है, और इसीलिए यहाँ पे मैंने इस रेखा को बनाया, इसकी आठ और इसकी दो इकाई। ठीक उसी प्रकार देख लीजिए, जैसे मैंने यहाँ पर x की इकाई को और बढ़ा दिया है, यानी उत्पादन में जैसे मैंने यहाँ पे वृद्धि की है, वैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर y वस्तु के उत्पादन में कमी आई है, यानी ये तो बढ़ा लेकिन इधर क्या देख रहे हैं, कम हुआ, ठीक है। फिर मैं इधर जैसे x वस्तु के उत्पादन में बढ़ाता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, और भी कम हो जाएगा। देखिए ये मेरा यहाँ पे बढ़ा और इधर वो क्या हो गया, कम हो गया, ठीक है। तो यानी हम जैसे जैसे एक वस्तु के उत्पादन में वृद्धि करेंगे ना, वैसे हमें दूसरे वस्तु के उत्पादन में कमी करना पड़ता है, यानी दोनों के उत्पादन में हम लोग एक साथ वृद्धि नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लोग दो बिंदु दे देते हैं, यहाँ पर एक बिंदु यहाँ पे दे देता हूँ मैं, एक बिंदु यहाँ पर दे देता हूँ, ठीक है। ये जो बिंदु है, इस बिंदु पर जो है उत्पादन नहीं की जाएगी, ठीक है। क्यों नहीं की जाएगी, देख लीजिए। इस बिंदु पर यानी कम अगर मैं यहाँ पे करता हूँ तो दूसरा में यहाँ पे बढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ पे बिंदु देने का अर्थ है, यानी इस जगह पे उत्पादन करने का अर्थ है कि मैंने दोनों में कमी किया, यानी दोनों में संसाधनों की कमी कर दिया, इसीलिए मेरा उत्पादन दोनों में क्या हो गया, कम हो गया, यानी मैं अपने साधनों का कुशलतम प्रयोग नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। मैं इसे अगर जी नाम यहाँ पे दे देता हूँ इस पॉइंट को, तो इस जगह हम उत्पादन नहीं करेंगे। यहाँ पे उत्पादन करने का अर्थ है कि मैं साधनों का कुशलतम प्रयोग नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। दूसरा, अगर मैं एक बिंदु यहाँ पे ले लिया हूँ जो कि एच बिंदु है, इस जगह पे भी हम उत्पादन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उत्पादन करने का अर्थ है दोनों के उत्पादन में वृद्धि करना, ठीक है, दोनों के उत्पादन में वृद्धि करना, और दोनों के उत्पादन में हम लोग वृद्धि नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास साधन जो है वो क्या है, सीमित है। हमारे पास साधन क्या है, सीमित है, और सीमित साधनों से हम दोनों वस्तुओं के उत्पादन में वृद्धि नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे साधनों की दुर्लभता को बताता है, जबकि यहाँ पे बताता है साधनों का अकुशल प्रयोग को बता रहा है ये दो बिंदु, ठीक है। तो यह है उत्पादन संभावना वक्र। आपको इसी तरह से वक्र बनाना है। आप ये नंबर कैसा ले रहे हैं उससे कोई मतलब नहीं है, बस आप ध्यान रखिएगा कि आप एक वस्तु के उत्पादन को बढ़ाएंगे तो दूसरा वस्तु के उत्पादन को आप घटाएंगे, ठीक है। और बस आपको ये चित्र का अध्ययन करके आपको नीचे में लिख देना है इसी तरह से, जीरो से एक्स, एक्स वस्तु के उत्पादन को बताया गया है, जीरो से वाई, वाई वस्तु के उत्पादन को बताया गया है, ठीक है। इस तरह से आपको बताना पड़ेगा। A B C D E F जो है उत्पादन के विभिन्न संभावनाओं को दर्शाया गया है, ठीक है। तो इस, और जो यहाँ पे ए ई ए एफ जो है ये आपका उत्पादन संभावना वक्र है, ठीक है, जो दाएं से बाएं ऋणात्मक है वो, सॉरी बाएं से दाएं ऋणात्मक है वो, ठीक है। तो इस तरह से आप ग्राफ का अध्ययन करके आप बता सकते हैं एग्जाम में। मैं आपको बताऊंगा एंड में कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में।
चलिए अब इसके कुछ विशेषताओं के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। उत्पादन संभावना वक्र की कुछ मान्यताएं होती है और कुछ विशेषताएं होती है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे उत्पादन संभावना वक्र की मान्यताएं, ठीक है, किन मान्यताओं पर यह नियम जो है वो लागू होती है। देखिए उत्पादन संभावना वक्र की मान्यताएं, पहला, उत्पादन के साधनों की स्थिर एवं सीमित मात्रा, ठीक है, आपको यह ध्यान में रखना पड़ेगा कि यह मान्यता तभी लागू होती है जब उत्पादन के जो साधन है वो स्थिर होती है और उसकी मात्रा सीमित होती है, ठीक है। इसका अर्थ यह है कि आप उत्पादन के साधनों में घटा या बढ़ा नहीं सकते हैं, आपको उसे स्थिर मान करके चलना पड़ेगा। लेकिन हाँ, आपके पास जो संसाधन है उसे आप एक वस्तु के उत्पादन से दूसरे वस्तु के उत्पादन में स्थानांतरित कर सकते हैं, ठीक है। यानी एक्स वस्तु के उत्पादन में जो भी संसाधन लगा है उसे आप वाई में ले जा सकते हैं, वाई से एक्स में ला सकते हैं, लेकिन आप अलग से कोई भी संसाधन को बढ़ा या घटा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया मान्यता। दूसरा मान्यता देखिए, दूसरा मान्यता कहता है उपलब्ध संसाधनों का पूर्ण एवं कुशल प्रयोग, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि जितने भी आपके पास संसाधन है उसका पूर्ण रूप से प्रयोग हो रहा, यानी उसमें कोई भी आपका साधन जो है बेकार नहीं पड़ा हुआ है, सारे साधन को, सारे संसाधन को आपने उत्पादन के काम में लगा के रखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आपका जो तकनीक है वो स्थिर होना चाहिए। जी हाँ, आपको यह मान करके चलना पड़ेगा कि आप उत्पादन के लिए जो तकनीक का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जिस ज्ञान का आप यूज़ कर रहे हैं वो भी आप श्रेष्ठ तकनीक का यूज़ कर रहे हैं, यानी आप उससे और अच्छा तकनीक यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए उत्पादन को बढ़ाने के लिए ज़रूरी नहीं कि संसाधनों को बढ़ाया जाए, ठीक है। आप कुशल तकनीक का प्रयोग करके भी जो है संसाधनों, उत्पादन की जो मात्रा उसमें वृद्धि कर सकते हैं। लेकिन आप जब इस ग्राफ का अध्ययन करेंगे, जब भी उत्पादन संभावना वक्र का अध्ययन करेंगे, तब आपको यह मान करके चलना पड़ेगा कि आप श्रेष्ठ तकनीक का प्रयोग कर रहे हैं, उससे ज़्यादा श्रेष्ठ तकनीक और आप नहीं ला सकते हैं, ठीक है। चलिए इसका जो नेक्स्ट जो इसका मान्यता है वो देख लेते हैं। दो वस्तुएं, आपको ध्यान रखना पड़ेगा उत्पादन संभावना वक्र को अध्ययन करते समय कि मैक्सिमम और मिनिमम दो ही वस्तु का उत्पादन कर रहे हैं आप, ना ही दो वस्तु से कम और ना ही दो वस्तु से ज़्यादा, आप दो वस्तु का उत्पादन कर रहे हैं। वैसे तो सीमित संसाधनों से कई सारे वस्तुओं का उत्पादन किया जा सकता है। एक होटल वाला अगर वो दूध लाता है तो दूध से वो मिठाई भी बना सकता है, चाय भी बना सकता है, कॉफ़ी भी बना सकता है, पनीर बना सकता है और दही बना करके भी बेच सकता है। लेकिन यहाँ पे हम लोग अध्ययन को सरल बनाने के लिए यह मान के चलेंगे कि केवल दो ही वस्तु का उत्पादन हो रहा है, ठीक है।
इसकी विशेषता को जान लेते हैं, उत्पादन संभावना वक्र की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। तो आप देखिए, इसका जो पहला विशेषता है वो उत्पादन संभावना वक्र जो होती है, जब मैंने वक्र को बनाया था तो वक्र कुछ इस तरह से था, देखिए पीपीसी, यानी ये हो गया बाएं और ये हो गया दाएं, तो बाएं से दाएं वो नीचे की ओर गिर रही है, ठीक है। तो ये क्या होती है, बाएं से दाएं, ठीक है, नीचे की ओर गिरता है। आप इसे ये भी बोल सकते हैं कि बाएं से दाएं ऋणात्मक ढाल वाली होती है, बाएं से दाएं ऋणात्मक होती है, ठीक है। तो इस तरह से आप कोई भी एक शब्द का प्रयोग कर सकते हैं, कोई भी एक लाइन का प्रयोग कर सकते हैं। बस आपको बताना पड़ेगा ये जो वक्र है वो बाएं से दाएं, ठीक है, नीचे की ओर गिरती है। तो पहली विशेषता यह है। इसका कारण क्या है आप जान लीजिए। उत्पादन संभावना वक्र कहती है कि सीमित संसाधनों का कुशलतम प्रयोग से जब आप दो वस्तुओं का उत्पादन करेंगे तो दोनों वस्तुओं के उत्पादन मात्रा में आप एक साथ वृद्धि नहीं कर सकते हैं। यानी अगर आप एक वस्तु के उत्पादन में वृद्धि करेंगे तो दूसरे वस्तु के उत्पादन में कमी आएगी, ठीक है। यानी एक्स वस्तु के उत्पादन में अगर आप वृद्धि करते हैं तो वाई वस्तु के उत्पादन में कमी आएगी। एक बात और दोस्तों, मुझे हिंदी टाइपिंग करना नहीं आता है तो मैं इसे गूगल ट्रांसलेटर वगैरह से मैं इसे, ठीक है, टाइपिंग करके मैं इसे यहाँ पे लिखता हूँ। तो अगर कहीं पे थोड़ा बहुत अगर मिस्टेक हो तो आप लिखते समय उसे सुधार कर लीजिएगा। इसका चलिए नेक्स्ट जो आपका विशेषता है उसे देख लेते हैं। देखिए, उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु की ओर नतोदर होता है, ठीक है, मूल बिंदु की ओर यह नतोदर होता है। यानी टेंथ क्लास में आपने दर्पण के बारे में पढ़ा था, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, ठीक है। तो ये नतोदर है जिसे हम लोग अवतल दर्पण कहते हैं, ठीक है, और उन्नतोदर होता है, ठीक है, जिसे उत्तल दर्पण कहते हैं। तो इसका कहने का अर्थ है उत्पादन संभावना वक्र जो मूल बिंदु की ओर जो है ना नतोदर होता है, ठीक है। मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पे ये वक्र बना दिया हूँ, ठीक है, ये हो गया इसका मूल बिंदु उत्पादन संभावना वक्र का। और अगर आप इस जगह से अगर आप इस वक्र को देखेंगे तो देखिए ये किस तरह से लग रहा है, अवतल लग रहा है आपको, ठीक है, ये कैसा है, अवतल है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। इसका दूसरा जो विशेषता है, उत्पादन संभावना वक्र जो है मूल बिंदु की ओर जो है वो अवतल होती है। अवतल भी आप लिख सकते हैं, नतोदर भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। कारण क्या है इसका आप देख लीजिए कि एक्स वस्तु की जैसे जैसे एक अतिरिक्त इकाई के उत्पादन को बढ़ाया जाता है, ठीक है, वैसे एक अतिरिक्त इकाई का उत्पादन मात्रा जो है ना वाई वस्तु का हमें त्याग करना पड़ता है, ठीक है। यानी अगर हम एक्स वस्तु का एक अतिरिक्त इकाई को बढ़ा देंगे, यानी एक अतिरिक्त इकाई उत्पादन बढ़ा देंगे, तो उस उत्पादन के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो वाई वस्तु का जो, जो अतिरिक्त इकाई है ना उसे हमें त्याग करना पड़ेगा।
तो दोस्तों ये आपका उत्पादन संभावना वक्र था। उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी अच्छे तरीका से मैंने आपको इसे समझा दिया हूँ। इसके बाद भी अगर आपको किसी भी प्रकार का दिक्कत है, अगर आपको आंसर लिखने में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो आप हमें व्हाट्सअप जो है, ठीक है, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो जाएगा, मैं लिख करके आपको आंसर भेज दूंगा। दूसरी बात दोस्तों, क्वेश्चन देखिए क्या क्या पूछता है यहाँ पर, वो भी मैं आप लोगों को समझा दे रहा हूँ। पहला जो क्वेश्चन है वो है कि उत्पादन संभावना से आप क्या समझते हैं, ठीक है, तो वो तो मालूम चल गया कि उत्पादन संभावना क्या होती है। दूसरा क्वेश्चन पूछेगा उत्पादन संभावना वक्र क्या है, चित्र की सहायता से स्पष्ट करें, तो वो भी आपको यहाँ पे मैं बता दिया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछेगा कि उत्पादन संभावना वक्र के मान्यताओं का वर्णन करें, तो वो भी मैं मान्यता आप लोगों को बता दिया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछेगा कि उत्पादन संभावना वक्र की विशेषताओं का वर्णन करें, तो इस तरह से क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। चार क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप इसे ठीक तरह से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। मैं फिर से एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।